नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिसकस करेंगे कि सिंजैन टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, सिंजैन टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और सिंजैन टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकत और यह भी डिसकस करेंगे कि सिंजैन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, और किन कंडिशन्स में सिंजैन टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है, सिंजैन टैबलेट का उप्योग चक्कर आने की समस्या को ठीक करने के लिए किया जात लेने की सला दे सकते हैं। सफर में जी मिचलाना, चक्कर आना, उल्ती आना या उल्ती आने की समस्या को रोकने के लिए डॉक्तर सिंजेन टैबलेट के साथ साथ वर्टिन टैबलेट को भी लेने की सला दे सकते हैं। सिंजेन एक ब्रैंड नेम है, सिंजेन टैबलेट के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन सिनार्जिन होता है, सिंजेन टैबलेट 25 mg व 75 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है, दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले, अब हम दिसकस करेंगे कि सिंजेन टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में सिंजेन टैबलेट की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ पसंट व्यक्तियों में सिंजेन टैबलेट की वज़े से कु से लेना रिक्मेंडेड होता है सिंजेन टैबलेट को खाना खाने के बाद लेना रिक्मेंडेड होता है सिंजेन टैबलेट एक डिस्पसिबल टैबलेट है जो पानी में अपने आप घुल जाती है आपको सिंजेन टैबलेट को लेने से पहले पानी से भरे आधे या एक गिला सिंजेन टैबलेट को डाल लेना चाहिए और जब सिंजेन टैबलेट पानी में अच्छी तरह घुल जाए तब उस पानी को पी लेना चाहिए आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्टर सिंजेन 25 mg टैबलेट को दिन में 3 बार लेने की सला यदि आप सफर में जी मिचलाना या उल्ती आने की समस्या को रोकने के लिए सिंजेन टैबलेट को लेते हैं तो सिंजेन टैबलेट को सफर में जाने से 2 घंटे पहले लेना रिक्मेंडेड होता है सिंजेन टेबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको सिंजेन टेबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्तर की सला के बिना सिंजेन टेबलेट को नहीं लेना चाहिए अब हम discuss करेंगे कि SINJEN Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन conditions में SINJEN Tablet को लेना recommended नहीं होता है SINJEN Tablet के साथ आपको शराब का सेवन नहीं करना चाहिए और SINJEN Tablet को लेने के बाद driving नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए, जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशकता होती है, क्योंकि सिंजेन टैबलेट को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को नीन ज्यादा आ सकती है, पारकिंसन्स डिजीज होने पर और लिवर या किड्नी की बहुत ही सावधानी से दिया जाता है, इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सला के बिना सिंजेन टैबलेट को नहीं लेना चाहिए, अगर किसी व्यक्ति को सिंजेन टैबलेट या इसके किसी भी इंग्रिडेंट से एलर्जी है, तो ऐसे व्यक्तियों को सिंजेन टैबल को ले सकती है या नहीं प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं के लिए सिंजेन टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है इसलिए डॉक्तर की सला के बिना प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को सिंजेन टैबलेट को नहीं ल प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं